भाजपा की प्रवक्ता Nupur sharma और नवीन जिंदल ने जिस तरह से पैगंबर मोहम्मद के खिलाफ विवादित बयान दिया, उसके बाद देश भर में उनकी गिरफ्तारी की मांग उठ रही है। और जैसा कि दिल्ली पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर ली है, लेकिन अभी तक गिरफ्तारी नहीं हुई है, हो रही है। इसी चीज़ को लेकर के देश भर में प्रदर्शन हो रहा है और ये प्रदर्शन हिंसक हो गया है। Ravish Kumar ने हिंसक प्रदर्शन को लेकर के क्या कुछ कहा है सोशल मीडिया के पोस्ट में, वो भी जानते हैं तथा ये भी बताते हैं कि प्रधानमंत्री की चुप्पी को लेकर के इस पूरे मामले में Ravish Kumar ने क्या कुछ कहा है। Ravish Kumar ने फेसबुक पर अपने पोस्ट में लिखा है, इन दिनों प्रधानमंत्री उधर देख रहे हैं, इसलिए इधर पर चुप हैं। इतना सब कुछ हो गया, प्रधानमंत्री की चुप्पी कुछ वैसी है जैसे वे तो बारहवीं की परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हैं, पता ही नहीं था कि बाहर क्या चल रहा है। जब ऐसे मामलों में धर्म की राजनीति का भांडा फूटता है, वे सामने आकर नहीं बोलते, हमेशा चुप रहते हैं। चुनाव आएगा तो पूरी पार्टी एक समुदाय को ललकारने में इधर से उधर बयान देने लग जाती है। खुद प्रधानमंत्री के कई बयान हैं जिससे कोई भी बता देगा कि वे एक समुदाय को टारगेट करते हैं। पंद्रह देशों ने ऐतराज जाहिर किया, निंदा की और प्रधानमंत्री को अपनी पार्टी के प्रवक्ता हटाने पड़े। पूरी दुनिया में भारत की बदनामी हुई, लेकिन इन दिनों प्रधानमंत्री विकास की योजनाओं को गंभीरता से गिनाने में लगे हैं, ताकि लगे कि उन्हें तो इन सब से मतलब नहीं है। वे तो उधर देख रहे थे, नहीं पता कि इधर क्या चल रहा है। विकास की योजनाओं का भी हाल देख लीजिए, इतना विकास हो गया है कि इतना लोग महंगाई और बेरोजगारी के चक्र से ही नहीं निकल पा रहे हैं। आगे देश भर में जिस तरह से प्रदर्शन हो रहे हैं Nupur sharma की गिरफ्तारी को लेकर के, उसके बाद ये प्रदर्शन कई जगहों पर हिंसक हो गया। इस चीज़ को लेकर के भी Ravish Kumar ने अपने फेसबुक पेज पर लिखा है, आस्था से आहत के नाम पर आहत की आस्था आफत पैदा करती है, दंगाई बनाती है। भीड़ और उसकी हिंसा का अगर अगर नहीं होता है, मुसलमान की भीड़ हो या हिंदू की, उन उसकी हिंसा का कोई धर्म नहीं होता है। पहले या बाद के नाम पर होने वाली हिंसा का कोई तुक नहीं होगा। शुक्रवार को उत्तर प्रदेश के कई जिलों में जो हुआ है उसे नहीं होने देना चाहिए था। नाराजगी और आक्रोश में अंतर होता है। आस्था के नाम पर नाराजगी को आक्रोश में बदलने वाले जानते हैं कि इससे ना तो आस्था बेहतर होती है, ना आस्था को बदनाम करने वाले सुधरते हैं। Ravish Kumar ने आगे लिखा है कि इसके नाम पर हिंसा करने वाले दंगाई बलवाई ही कहे जाते हैं, जिनके हाथ में पत्थर नजर आ रहे हैं, उन्हें और तो कुछ नहीं कहा जाएगा। उनकी हिंसा से उस भीड़ को खुराक मिलेगा जो हर दिन इसी का माहौल बनाती है, इसी के खतरे की आशंका बहुसंख्यक के मन में बिठाती है। इन खुराकों के लेन देन से कुछ नहीं होगा, कहीं ज़्यादा भीड़ बनेगी, कहीं कभी कम भीड़ बनेगी, कोई दस कारें जला देगी, कोई तीन कारें चला देंगी। ऐसा करने वाले कानूनों की हर किताब में और दुनिया की हर किताब में केवल दंगाई कहे जाएंगे। किसी की प्रतिक्रिया में हिंसा करने वाला और किसी की हिंसा के लिए उकसाने वाला दंगाई ही होता है, चाहे वह बच जाए या पकड़ा जाए, दंगाई ही होता है। यूपी नहीं, देश के कई शहरों में हिंसा की खबरें हैं। जहां से शांति की खबरें हैं, वहां भी तनाव की आशंका थी। प्रयागराज में जिनके हाथ में पत्थर हैं, वो अच्छी तरह जानते होंगे कि उन्होंने क्या किया है। उन्होंने खुद को जानबूझकर उस बड़ी भीड़ का चारा बना दिया है जो पत्थरबाजों के नाम पर बनाई जाती रहती है। इस बहुसंख्यक भीड़ को सड़क पर उतरने की जरूरत नहीं है, उसे केवल इस तरह का चारा चाहिए। बाकी का काम वह गोदी मीडिया, सोशल मीडिया और प्रशासन की मदद से कर लेती है। हिंसा की इन तस्वीरों को दिखाकर बड़ी भीड़ पीड़ित पक्ष बनने लगेगी, कहेगी कि हमारे बात, हमारी बातें सही हो रही हैं। वह अपराधी से निर्दोष बनने लगेगी। टीवी के स्टूडियो से भीड़ को बढ़ाकर बदला ले लेगी। बड़ी भीड़ को छोटी भीड़ का बस इतना ही इस्तेमाल करना है कि अपनी भीड़ को और बड़ी करना है। Ravish Kumar ने आगे अपने पोस्ट में लिखा है, प्रयागराज के पत्थरबाजों ने बड़ी भीड़ को खुराक दे दिया है। पत्थरबाजी एक सेगमेंट है जिसके नाम पर मुस्लिम समुदाय को लगातार चिन्हित किया गया, उसे पत्थरबाज के रूप में पेश किया गया। इस पैटर्न पर फिर कभी बात होगी, लेकिन जब प्रयागराज के मुस्लिम युवा पत्थर उठा लेंगे तो उनकी व्याख्या पहले से तैयार इसी फ्रेम में ही होनी है। गलती आपकी है जो आपने पत्थर उठाए। अब शुरू होगा चुप्पा चुप्पी का खेल। ये चुप हैं वो चुप हैं के नाम पर बड़ी भीड़ के समर्थक निकलेंगे। उनके हाथ में भी पत्थर होता है, लेकिन वह ईंट का टुकड़ा नहीं होता है, बातों का टुकड़ा होता है। ये लोग पूछेंगे कानून को हाथ में लेने वाले चुप हो गए हैं। देखिए, इसे भी समझिए, ऐसा करने वाले कभी कानून के लिए नहीं आते हैं, नहीं तो यही लोग तब भी बोलने आते जब कानून की एजेंसी का इस्तेमाल कर एक समुदाय पर अत्याचार हुआ। जब कोर्ट का फैसला आने से पहले घरों पर बुलडोजर चलाए गए, तब यही लोग कानून व्यवस्था का श्रेष्ठ उदाहरण बता रहे थे। ये क्रिमिनल मानसिकता के लोग हैं जो इस मौके पर चुप्पा चुप्पी खेलने आते हैं। ये हमेशा ऐसे ही मौक़ों पर बाहर निकलते हैं। टीवी और सोशल मीडिया में हर दिन बातों का पत्थर चलाकर ये लोग अपना कानून बना चुके हैं। इनकी चुप्पी का हिसाब देखेंगे तो सबसे ज़्यादा इनके खाते से निकलेगा। इसके बाद भी इन बातों का जवाब बातों से ही दिया जा सकता है, पत्थर से नहीं। किसी की कार या दुकान फूंक कर नहीं दिया जा सकता। बात इतनी है कि हिंसा में शामिल होकर आप खुद को गोदी मीडिया और पुलिस के लिए चारा बना रहे हैं। याद रखिएगा, पुलिस भीड़ छटने के बाद आती है। जब पुलिस आती है तो भीड़ भाग जाती है। तब जब पत्थर चलाने वाला अकेला होता है, बरसों मुकदमे चलते हैं। पत्थरबाजों हिंसा से केवल उनके घर नहीं जलते, अपनों के भी जलते हैं। लोगों का जीवन तबाह हो जाता है। इस हिंसा से आप बदला ले पाते हैं, ना कुछ बदल पाते हैं। मुस्लिम समाज कई तरह के पिछड़ेपन का शिकार है, उसके लिए तो प्रदर्शन नहीं होता है। गार गैर कानूनी ढंग से लोगों के घर बुलडोजर से गिरा दिए गए, तब तो कोई प्रदर्शन नहीं हुआ।
अपने सवालों को पहचानना बहुत ज़रूरी होता है। आस्था और आहत के सवालों को इतना बड़ा मत बनाइए, इसके कारणों की पहचान कीजिए। जब मौलाना इस्लामिक विद्वान के नाम पर गंदी जुबान में बातें कर रहे थे, तब आक्रोश क्यों नहीं भड़का? तब पर्सनल लॉ बोर्ड को यह अक्ल क्यों नहीं आई कि इससे हर दिन समाज में मुसलमानों के प्रति घृणा फैल रही है? क्या किसी को नहीं दिख रहा था कि अगर गोदी मीडिया का एंकर खराब बोल रहा था तो ये मौलाना या इस्लामी विद्वान उनसे भी ज़्यादा खराब बोल रहे थे? इनकी बातों के कहने में कोई सलीका भी था। जरा जाकर यूट्यूब में उन वीडियो को देखिए, कुछ बदला नहीं है। आज के पहले मौलाना गोदी मीडिया में जाकर खुशी खुशी उसका चारा बन रहे थे। अब प्रयागराज के लड़के हाथ में पत्थर उठाकर चारा बनेंगे। हर बार अपने से उनकी जाल में फंसकर आप किसी और पर गुस्सा नहीं निकाल सकते। Ravish Kumar ने आगे लिखा है, आस्था और आहत के नाम पर एक बार फिर मुसलमान उनकी जाल में फंसने जा रहे हैं। लोकतंत्र में अपने आक्रोश को समझना बहुत जरूरी होता है। इसे फोड़कर या फाड़कर कुछ हासिल नहीं होता है। शुक्रवार की हिंसा के पीछे आस्था और आहत का आक्रोश है तो यह दुखद भी है और बेमतलब भी। इसका कोई अंत नहीं है। इसके नाम पर दंगाई ही पैदा होते हैं, कानून का अमल नहीं होता है। यह बहस बहस का मुद्दा है। मान लेते हैं कि कानून का अमल नहीं होता है, तब भी प्रदर्शन कानून के अमल के लिए होगा, कानून को हाथ में लेने के लिए नहीं। इस बहस में पुलिस की भूमिका को नज़रअंदाज नहीं कर सकते हैं। कई जगहों पर ऐसे वीडियो आए हैं जिससे पुलिस की क्रूरता जाहिर होती है। बड़ी भीड़ के दंगाइयों को लेकर उसकी चुप्पी भी कई बार दिखती है। क्या आप इससे नज़र मोड़ सकते हैं? Nupur sharma और नवीन कुमार जिंदल के फालतू बयान पर जितनी निंदा होनी थी वह पर्याप्त है। इन दोनों के बयान, एक बयान पर आहत होने का सवाल मत बनाइए, क्योंकि गोदी मीडिया के जरिए हर दिन जो बातें कही जा रही हैं वो भी कम खतरनाक हैं। आप सबसे खतरनाक चुनकर आसान लड़ाई मत चुनिए। ऐसा क्रूर, ऐसा करके मुसलमान अपने ही समाज का बड़ा नुकसान करने जा रहे हैं। नुपुर और नवीन के एक बयान को उस पैटर्न और उसके सिस्टम के रूप में देखा जाना चाहिए जिसके तहत हर दिन एक समुदाय के बारे में नफरत फैलाई जाती है, उस समुदाय को अपमानित किया जाता है। इसे फोकस में रखिए, नुकसान इससे हो रहा है और हिंदू मुसलमान दोनों को हो रहा है। आठ साल से गोदी मीडिया पर चलने वाली बहसें आभासी क्रिया या प्रतिक्रिया का माहौल रचकर दंगाई मानसिकता के समर्थन के लिए तैयार कर रही हैं। उनकी आभासी वास्तविकताओं को असली वास्तविकता में मत बदलिए, बल्कि इस पैटर्न को लेकर लगातार बहस कीजिए, संवाद कीजिए, ताकि ताकि व्यापक समाज भी शामिल हो सके। इसके लिए ज़रूरी है कि माहौल में आस्था और आहत की भावुकता का कम से कम जगह हो। आस्था के नाम पर होने वाली बहस सबसे कमज़ोर बहस होती है, मगर इसका नुकसान सबसे बड़ा होता है।
हिंदू हो या मुसलमान, दोनों को आस्था और राहत की भावुकता के नाम पर उग्रता से बचना चाहिए। सांप्रदायिक हिंसा का यही तो इतिहास है। उसने किया तो हम करेंगे, हमने किया तो वो करेगा। वो गलत हैं, हम सही हैं, हम सही हैं, वो गलत हैं, पहले और बाद का कोई हिसाब नहीं रह जाता। लाशें रह जाती हैं, जली दुकानें रह जाती हैं, टूट घर रह जाते हैं। इसलिए किसी भी भीड़ में ईगो लेकर ना आएं। आपके ईगो से भीड़ का ईगो बड़ा होता है, ईगो से हिंसा होती है, ईगो से आप दंगाई बन जाते हैं। जिस किसी भीड़ में जितना कम ईगो होगा वह भीड़ उतनी ज़्यादा लोकतांत्रिक होगी, उसकी मान्यता उतनी ही अधिक होगी। हो सकता है तब भी हमला हो जाए, लेकिन इसकी आशंका से बचने की तैयारी होनी चाहिए, ना कि लड़ने की। फिर तो कोई इसी के लिए हमला करा देगा, लेकिन जब ईगो कम होगा तब हमला कराने पर भी हिंसा नहीं भड़केगी। Ravish Kumar ने फेसबुक पर आगे अपने पोस्ट में लिखा है, एक ही रास्ता है, वही अंतिम रास्ता है, बेहतर बहस का माहौल बने, बातों के पीछे कोई भीड़ ना खड़ी हो, सुनने वाले खड़े हों, निंदा प्रशंसा, मौन और संवाद का असर ही होगा। नहीं होगा तो नहीं होगा, लेकिन पत्थर उठाकर प्रदर्शन करने का असर केवल बुरा होगा और पक्का होगा। जो मुस्लिम नौजवान फर्जी आक्रोश दिखा रहे हैं उनके लिए एक काम बताता हूँ। वे उन मुद्दों को छोड़ दें जिनका संबंध धर्म से है, वे उन मुद्दों को तलाश करें जिनका संबंध लोकतंत्र से है, उनके जीवन और अधिकार से है। यही बात हिंदू युवाओं से भी कहता हूँ। आप दोनों एक ही मोड़ पर पहुँचेंगे जहाँ आगे का सफ़र तभी तय होगा जब आप दोनों गले मिलेंगे। मेरी इस बात को एक बार आजमा कर देख लीजिए। हम जैसे लोग अपना नतीजा जानते हैं, हम अपनी ही बातों से हार जाते हैं या हरा दिए जाते हैं। हिंदू भीड़ या मुस्लिम भीड़ बनती रहेगी, इसका माहौल बनाने वाले ही तय करेंगे, ना कि इस माहौल की आलोचना करने वाले। यह बात उसी दिन तय हो गई थी जब इस देश में गांधी की हत्या हुई थी। गांधी की हत्या के बाद भी गांधी की बात बची रह गई। उन बातों से कई बार दंगे रुके हैं, लोग समझे हैं। ऐसा नहीं कि गांधी की बातों से हिंसा नहीं रुकी, सारी हिंसा नहीं रुकी, मगर कुछ तो रुकी ही। इसी उम्मीद में हमारे जैसे लोग हारते रहेंगे, गांधी की बातों को दोहराते रहेंगे।
खबरों में बने रहने के लिए FORUM4 को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।